नमस्कार दोस्तों, आज से एक नए चैप्टर की शुरुआत के साथ में आ वापस आ चुके हैं आपके अपने YouTube channel Pandey ji technical पे। तो आज का ये जो नया चैप्टर आपका है, इसका नाम है गोला, स्फेयर कहते हैं इंग्लिश में। तो आज से यह चैप्टर आपका स्टार्ट किया जा रहा है। इसके पहले भी जितने चैप्टर्स पढ़ाए गए उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी चैनल पे। तो जा करके आप लोग अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो सारे के सारे लेक्चर देख लीजिएगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और चैप्टर वाइज चैप्टर आपको सारे के सारे लेक्चर्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास में शेयर अवश्य कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखिए गोला आपको पता ही है गोला कैसे होता है। वृत्त और गोला दो चीज़ आप सुने होंगे। अब ये रहता तो एकदम सेम दिखाई देता है, जैसे ये गोला और ये देखिए दो चीज़ हम बना दिए हैं। अब आप इसमें ये नहीं कह सकते कि कौन सा वृत्त है कौन सा गोला है, क्योंकि आप ऊपर से देख रहे हैं तो ये दोनों एक ही जैसे लग रहा है। लेकिन अगर, अगर वृत्त जो होता है, अब मैं आपको ये यहाँ पे पहले ये आपको फाइनल करना ज़रूरी है कि वृत्त और गोला होता क्या है। जो वृत्त होता है आपका वो क्या होता है, टू डी होता है। क्या होता है, टू डी। लेकिन जो गोला होता है वो कैसा होता है आपका, थ्री डी होता है। तो इसलिए अगर कोई भी जो है फिगर आपका गोलाई में है तो अगर ये टू डी में है तो आपका क्या हो जाएगा, वृत्त हो जाएगा। वहीं अगर ये अगर आपका कोई गोलाई में चीज़ है और आपका अगर ये थ्री डी में है तो आप इसे क्या कहेंगे, आप इसे कहेंगे क्या, गोला कहेंगे। जैसे अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगा, देखिए एग्जाम्पल में अगर आप एक कोई छल्ला लेते हैं, छल्ला आपको पता होगा ऐसे कुछ होता है रिंग टाइप का। अगर आपका ये रिंग है और रिंग आप लेंगे तो ये आपका क्या होता है, टू डी में होता है। रिंग में आपकी गहराई नहीं होती। क्या नहीं होती, जो गहराई होती है रिंग में नहीं होती है। रिंग हो गया आपका। अब अगर हम लेते हैं एक बॉल लेते हैं, क्या लेते हैं, बॉल, गेंद। अब बॉल में आपका क्या होता है, जो आपका, आप उसे ऐसे ले सकते हैं हाथ में जैसे कि मतलब उसमें कुछ गहराई भी होती है, आप जब महसूस कर सकते हैं। क्या होता है उसमें, उसमें जो है गहराई होती है, इसमें नहीं होती, लेकिन इसमें जो गहराई होती है आपकी वो क्या होती है, मौजूद होती है। तो रिंग आपकी क्या होती है, टू डी होती है, जबकि जो आपकी बॉल है, बॉल क्या थी आपकी, थ्री डी थी, क्योंकि थ्री डी में इसमें कुछ अंदर गहराई भी था। इसमें जो है आपके रिंग में आप सीधे आर पार देख सकते हैं, कोई गहराई नहीं होती है। तो यहाँ से आपको क्लियर हुआ होगा कि गोला और वृत्त क्या होता है। तो गोला आपको क्लियर हो गया होगा, वह जो है फिगर होता है जिसमें जो थ्री डी में होता है और एक जो है वृत्त, वृत्त टाइप का ही होता है और वो क्या होता है, गोला होता है। उसकी आकृति क्या होती है, गोला, गोलाकार होती है, ठीक है। तो देखिए गोला की हम अगर एक परिभाषा देखना चाहें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गोला क्या होता है। ऐसी सतह से घिरी आकृति जिसमें सतह का प्रत्येक बिंदु एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हो, गोला कहलाता है। ए बी क्या है, गोले की त्रिज्या है। ए से बी तक की जो दूरी है यहाँ पे, ये क्या है आपकी गोले की त्रिज्या। अभी मैंने आपको बताया था जो गोला होता है आपका क्या होता है, थ्री डी होता है। देखिए सेम वृत्त की तरह है। वृत्त क्या होता था, वृत्त जो था कोई एक बिंदु जो इसका सेंटर होता था, इसके प्रत्येक जो है बिंदु से क्या था, यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्या थी, बराबर थी, और ये सारी क्या थी आपकी त्रिज्या थी। सेम उसी प्रकार से यहाँ पर भी है। देखिए ये बिंदु है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी आपकी क्या हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी। आप चाहे जहाँ पे मिलाएंगे सब जगह पे क्या रहेगा आपका, त्रिज्या आर ही रहेगा। तो सेम वही है, बस इसमें क्या है आपकी ये जो होगी थ्री डायमेंशनल होगी, इसमें आपकी गहराई भी होगी कुछ, जैसे कि आप लोहे की एक बॉल ले सकते हैं या फिर आप जिस क्रिकेट की आप एक बॉल ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी क्या होती हैं, गोला होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको इतना चीज़ क्लियर होगा कि गोला क्या होता है। अगर आपसे कोई गोला पूछ ले तो आप बता सकते हैं। अब देखिए गोला में कुछ इंपॉर्टेंट जो है फार्मूले भी हैं, तो फार्मूले क्या है नोट कर लीजिएगा, देखिए याद भी कर लीजिए। गोले का आयतन, जो यहाँ पे आपका गोला बता बना हुआ है, इसका आयतन वी क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, तो गोले का जो आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब घन इकाई होगा, क्योंकि आयतन है तो आयतन इकाई क्यूब में होता है, तो इसलिए आपका गोले का आयतन क्या हो जाएगा, we is equal to हो जाएगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब, और क्या घन इकाई, मतलब अगर सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, अगर मीटर है तो आपका मीटर क्यूब हो जाएगा, घन इकाई होता है। तो गोले का आयतन आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, मतलब गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई होगा, क्योंकि क्षेत्रफल है तो क्षेत्रफल का मात्रक इकाई स्क्वायर होता है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, चार पाई आर स्क्वायर जो है वर्ग इकाई आपका हो जाएगा गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहाँ से दो चीज़ें निकल के आई गोले में, गोले का आयतन और जो है गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और ये दोनों आपकी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये देखिए चैप्टर ही आपका क्या है, गोला है। गोला नाम से जब चैप्टर ही है तो गोले के जो फार्मूले हैं वो तो आपको आने ही आने चाहिए। तो यहाँ से आपके दो फार्मूले मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बनते हैं क्या हैं, गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब और गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल चार पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई, आपको मात्रक जरूर याद रखना है। तो यहाँ से आपका गोला क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम आगे अगले ओर बढ़ते हैं। जब देखिए गोला आपने पढ़ लिया तो कोई अगर गोला है, अब गोले को अगर हम व्यास, गोले का जो व्यास होगा वो क्या करेगा, गोले को दो भाग में बांट देगा। अब अगर हम इसे देखना चाहें तो एक भाग आपका ऊपर का हो गया और इसे को अगर थोड़ा अलग करके देखना चाहें तो एक भाग आपका नीचे से होगा। जब आप इसे बीच से काटेंगे तब मतलब कि जो आपका व्यास है, अगर व्यास से हम दोनों को अलग-अलग करना चाहें तो कुछ आपका इस प्रकार से हो जाएगा। या फिर आप इसी गोले को अगर इस टाइप में बांटना चाहते हैं तो यहाँ से कुछ आपका इस टाइप में हो जाएगा और ये आपका इस टाइप में हो जाएगा। मतलब क्या किए हम इसे बांट दिए हैं, अलग-अलग भाग में कर दिए हैं, आधा आधा कर दिए हैं। तो यहाँ से आपका जो ये आधा आधा बन रहा है, ये क्या है आपका? अर्ध गोला है, मतलब आधा गोला। क्या कहते हैं इसे? अर्ध गोला कहते हैं, आधा गोला। तो इसी से देखिए हेमी स्फीयर इसे कहा जाता है इंग्लिश में। तो अर्ध गोला क्या होता है देखिएगा, किसी गोले के केंद्र से होकर जाने वाला समतल उस गोले को दो बराबर भागों में क्या करता है, विभाजित करता है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि गोला क्या होता है, जैसे जो आपकी व्यास होती है वृत्त में, वृत्त का व्यास क्या करता था, वृत्त को आधा आधा कर देता था। इसी प्रकार से अगर कोई गोला है तो गोले के केंद्र से जो समतल होकर के जाएगा वो क्या करेगा, दो बराबर भागों में विभाजित कर देगा गोले को। इनमें से प्रत्येक भाग को क्या कहा जाएगा, अर्ध गोला कहा जाएगा। अब देखिए जैसे गोले में आपका फार्मूला होता था, इस प्रकार से अर्ध गोला जो होता है वो भी आपका फार्मूला होगा। देखिए अर्ध गोला आप यहाँ पे इस प्रकार से समझ भी सकते हैं। एक जो है अगर कोई बॉल है तो बॉल को देखिए काट दिया गया है, या फिर एक कोई कटोरी है, ऐसे गोलाकार कटोरी जो आपने देखा ही होगा, कटोरी जो है तो कटोरी क्या होता है, ऐसे गोलाकार होता है और इसमें क्या होता है, ऐसे इसमें कुछ डाल सकते हैं और ये जो नीचे का आपका होता है क्या होता है, गोलाकार होता है। तो अगर इसी को हम दो कटोरी रख दें, अगर जैसे एक एक कटोरी ये आपकी हो गई और इसी के ऊपर से यही ऐसे इसी टाइप में ऐसे कटोरी हम और एक रख दें तो हमारा क्या बन जाता है, एक गोले का निर्माण हो जाता है। उसी प्रकार से आप देखिए यहाँ पे फिगर में भी बताया गया है कि अर्धगोला किस प्रकार से होता है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा अर्धगोला क्या होता है। अब देखिए अर्धगोले में भी आपके फार्मूले होते हैं, अर्धगोले का भी हम आयतन निकाल सकते हैं। तो देखिए जब गोला था, मतलब कि आपका पूरा गोला था, तब कितना हो गया था, four pi four by three pi r cube हो गया था। अब देखिए जब गोला आधा हो गया, मतलब हमारा क्या है, इसको हम एक बटे दो से भाग कर देंगे, मतलब हम इस गोले के आयतन का क्या कर रहे हैं, आधा कर रहे हैं। तो यहाँ से दो से दो कट जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, दो बटे तीन पाई आर क्यूब हो जाएगा। वही आपका क्या हो जाता है, आयतन हो जाता है अर्ध गोले का। जैसे गोला आपका था, अगर गोला मान लेते हैं गोले का आयतन वी है, तो अर्ध गोले का आयतन क्या होगा, we by two हो जाएगा। तो इसी प्रकार से यहाँ पे वी की वैल्यू क्या थी आपकी, चार बटे तीन पाई आर क्यूब थी, क्योंकि मतलब गोले का जो आयतन था आपका चार बटे तीन पाई आर क्यूब था, और यहाँ पे आपका दो नीचे दो हो जाएगा, दो से दो कट जाएगा, मतलब जो टोटल आपका आएगा अर्ध गोले का वो आपका क्या आ जाएगा, two by three pi r cube. और ये आपका आया कहाँ से, ये आपका आया गोले के आयतन से, जो गोले का आयतन होता है उसी का आधा आपका अर्ध गोले का आयतन हो जाएगा। अब इसी प्रकार से वक्र पृष्ठ भी हो जाएगा, वहाँ पे आपका क्या होता था, गोले का वक्र पृष्ठ फोर पाई आर स्क्वायर था, और यहाँ पे आपका जो गोले का, जो अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ है वो क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि जो वक्र पृष्ठ है उसका आधा हो जाएगा। गोले के वक्र पृष्ठ का आधा आपका अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ हो जाएगा। अब देखिए संपूर्ण पृष्ठ इसमें आपका एक एक्स्ट्रा आ जाता है, तो संपूर्ण पृष्ठ आपका क्या हो जाएगा, संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई। तो संपूर्ण पृष्ठ आपको याद रखना, इसमें एक्स्ट्रा है। गोले के जितने भी फार्मूले दो थे आपके आयतन और वक्र पृष्ठ के, उनका आधा आपका अर्ध गोले का आयतन और अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ हो गया।
अब अर्धगोले का क्या होता है, संपूर्ण पृष्ठ भी होता है, और अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ आपका क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से आपको अर्धगोले के बारे में भी क्लियर हो गया होगा, डाउट सारे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब ये फार्मूले जो भी आपके हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूले याद जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के आपके गोले के फार्मूले जितने भी हैं, अर्धगोले गोले के फार्मूले, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं और ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में अक्सर पूछे ज़रूर जाते हैं। चलिए देखिए अब आ जाता है आपका गोलीय कोश। गोलीय कोश क्या होता है, तो गोलीय कोश देखिए आपका कुछ इस प्रकार से होता है कि मतलब एक गोला बना हुआ है, उसके ऊपर भी एक गोला बना हुआ, मतलब दो गोले एक में ही हों, गोलीय कोश होता है, ठीक है। गोलीय कोश का मतलब जैसे एक गोला अंदर है और इसके ऊपर से कुछ दूरी पर एक और परत चढ़ी हुई है गोले की, तो इसे कहते हैं गोलीय कोश। जैसे देखिए माना बाहरी गोले की त्रिज्या क्या होता है, कैपिटल आर होता है, तथा अंदर के गोले की त्रिज्या स्मॉल are होता है, तब क्या होता है, जो गोलीय कोश होता है इसका आयतन क्या होता है आपका, तो गोलीय कोश का आयतन हो जाता है चार बटे तीन पाई। अब जब आर क्यूब वहाँ पे था ना, तो आर क्यूब यहाँ पे स्मॉल आर क्यूब जो था हमारी त्रिज्या हो गई थी, क्योंकि हमारा एक गोला था और गोले की एक ही त्रिज्या थी। अब यहाँ पे देखिए दो गोले आपके मतलब हो जाते हैं, एक गोला होता है और इसके ऊपर भी आपका कुछ गोला होता है, क्योंकि कोश है तो कोश मतलब सेल होती है, सेल मतलब परत, मतलब आप चढ़ती ऊपर चली जाए, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ऐसे चढ़ती चली जाती है। तो गोलीय कोश यही होता है। देखिए अगर हम बाहरी अगर ले लेते हैं कैपिटल आर त्रिज्या और अंदर का जो ले लेते हैं स्मॉल are, तो हमारा जो यहाँ पे त्रिज्या का हमारा औसत आएगा, मतलब अगर हम त्रिज्या फाइनली निकालना चाहें तो क्या निकालेंगे, Capital R cube minus small R, मतलब capital R minus small R आपका हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे आर क्यूब था तो capital R cube minus small R cube हो जाएगा। तो गोला की जो गोले का आपका आयतन होता है सेम उसी पे आपका ये भी आधारित है। आप इसमें क्या कर सकते हैं, स्मॉल are जो हमारा गोले में होता था, मतलब जो हमारी त्रिज्या होती थी, यहाँ पे क्या हो जाएगी, capital R cube minus small R cube हो जाएगा। मतलब ये जो नई त्रिज्या हमारा गोलीय कोश के लिए है उसकी हम बात कर रहे हैं, ना कि गोले के लिए। तो गोलीय गोलीय कोश के लिए जो त्रिज्या होगी वो क्या हो जाएगी, बाहरी त्रिज्या का क्यूब माइनस आंतरिक त्रिज्या का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका आयतन भी फाइनल हो जाएगा। गोलीय कोश का आयतन क्या हो जाएगा, चार बटे तीन pi capital R cube minus small R cube. अब वहाँ पे क्या था, वहाँ पे जो capital R cube minus small R cube था उसकी जहाँ पे गोले में क्या हो गया था, स्मॉल आर क्यूब, मतलब एक ही त्रिज्या थी, चाहे आप उसे कैपिटल मान लें या फिर स्मॉल मान लें, वहाँ पे केवल और केवल एक ही त्रिज्या थी। तो ये आपको याद करने की भी ट्रिक यहाँ पे कुछ पता चल गई होगी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। तो अगला आपका जो टॉपिक है ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद जरूर कर लीजिए। देखिए जब किसी गोले को बेलन में ढाला जाता है, मतलब अगर कोई गोला है, गोले को हम बेलन में ढालते हैं और अगर हमें बेलन की लंबाई याद करनी हो तो हम डायरेक्ट क्या करते हैं, एक फार्मूला होता है, इस फार्मूले के हिसाब से हम याद याद कर लेते हैं बेलन की लंबाई। अगर कोई गोला है और गोले को हम क्या कर रहे हैं, एक बेलन में ढाल रहे हैं पिघला करके। जैसे गोला है कोई लोहे का गोला, लोहे के गोले को हम क्या किए, पिघला दिए। अब पिघलाने के बाद हम क्या कर रहे हैं, इसे एक गो एक जो है बेलन में ढाल रहे हैं। तो अब हमें अगर बेलन की लंबाई ज्ञात करनी हो जाए तो हम क्या करेंगे, ये फार्मूला लगा देंगे। क्या चार बटे तीन आप अलग कर सकते हैं, गोले की त्रिज्या बटे बेलन की त्रिज्या, ये आप फार्मूले लगा सकते हैं। जब हमें गोले को बेलन में बदलना हो और बेलन की हमें लंबाई ज्ञात करनी हो तो क्या हो जाएगा, चार बटे तीन गोले की त्रिज्या बटे बेलन की त्रिज्या। मोस्ट इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान सा है। देखिए फार्मूले बहुत ही आसान से हैं, आप लोग एक, एक बार कॉपी में नोट कर लीजिए, नोट करते करते ही आपको याद हो जाएगा। फिर देखिए दूसरा आपका इंपॉर्टेंट जो है आपका फार्मूला देखिए क्या है, ठोस बेलन को पिघलाकर अगर गोली बनाने हो, हमें क्या हो, कोई अगर ठोस बेलन हो, पहले वहाँ पे क्या था आपका गोला था, गोला को बेलन में बदला गया था। अब यहाँ पे जो ठोस बेलन है और बेलन को हमें पिघला करके क्या करना है, गोली बनाना है, एक छोटी छोटी गोलियाँ बनानी है और हमें गोलियों की जो संख्या ज्ञात करनी है वो क्या हो जाएगा आपका, बेलन का हम आयतन निकाल लेंगे और एक गोली का आयतन निकाल लेंगे, दोनों का जो हम भाग कर देंगे तो हमें गोलियों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ से आप गोलियों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। चलिए देखिए अब हम अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। जो अगला हमारा फार्मूला है कि गोले की सभी त्रिज्याएं क्या होती हैं, समान होती हैं। जैसे वृत्त की त्रिज्याएं क्या थी, आपस में समान थी, उसी प्रकार से गोला भी होता है, गोले में भी आपकी त्रिज्याएं क्या होंगी, समान ही होंगी। फिर अगली पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट आपका है, यदि समतल गोले के केंद्र से होकर जाता है, मतलब जो समतल होता है, है अगर कोई और वो केंद्र से होकर जाता है गोले को, गोले के, तो वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या गोले की त्रिज्या के बराबर होगा तथा गोले का ही केंद्र का केंद्र ही वृत्तीय परिच्छेद का केंद्र हो जाएगा। इस दशा, इस दशा में गोलीय परिच्छेद की त्रिज्या महत्तम हो जाएगी। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फिर देखिए अगर एक अर्धगोला एवं एक शंकु के योग से बनी आकृति हो, मतलब क्या है, अगर अर्धगोला है कोई, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर आपका क्या दिया गया है फिगर में आप देखेंगे जब, तो ऊपर आपको एक अर्धगोला नजर आ रहा होगा। यहाँ से देखिए ये आपका क्या आ रहा है, एक अर्धगोला, और नीचे आपका एक शंकु है, मतलब दोनों मिल करके अगर कोई आकृति बनी हुई होती है तो आपका इसमें एक फार्मूला होता है। क्या होता है, संपूर्ण वक्र पृष्ठ, मतलब संपूर्ण पृष्ठ अगर आपको ज्ञात करना हो जाए तो क्या करेंगे, pi R L plus two R कर दिया जाएगा। यल क्या हो जाता है आपका, जो शंकु था उसकी तिरछी लंबाई, और टू are आपका क्या हो जाएगा, जो अर्धगोला था उसका जो है आपका दुगना, मतलब व्यास ले लिया जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पे आपको संपूर्ण पृष्ठ निकालना हो जाएगा। अगर दो फिगर दिए हुए हैं, अर्धगोला और शंकु मिलकर के बना हुआ है, तो संपूर्ण पृष्ठ निकालने के लिए आप क्या करेंगे, पाई आर इस and capital L plus sorry L plus two R हो जाएगा, ठीक है। फिर अगर अगर हम इसी पे आयतन निकालना चाहें, बेलन का बेलन और सॉरी शंकु और अर्धगोला दोनों है, इसी का अगर हम आयतन निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर इस एच प्लस टू are हो जाएगा, ठीक है। एच क्या हो जाएगा आपका, जो शंकु था यहाँ पे, जो शंकु का यहाँ से इतना ऊंचाई था, यही हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपके दो फार्मूले निकल के आते हैं जब हमें दो फिगर आपस में एक ही मिल करके बने हुए हों, जैसे कि एक यहाँ पे शंकु है और एक आपका अर्धगोला है, जैसे कि ये हो गया आपको फिगर में दिख रहा होगा। इस प्रकार से अगर है तो आपके लिए यहाँ पे दो फार्मूले हो जाते हैं। अब चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे दो अर्धगोले दिए हूँ, जैसे नीचे यहाँ पे देखिए एक अर्धगोला है, एक ऊपर से अर्धगोला है और एक बेलन से बनी आकृति, मतलब एक बेलन हो और दो अर्धगोला हो, इसके लिए भी हमें हमारे पास दो फार्मूले होते हैं। संपूर्ण पृष्ठ क्या हो जाता है आपका two pi R capital H plus two R हो जाता है। और अगर हमें इसके लिए आयतन ज्ञात करना हो तो आयतन हमारा क्या हो जाता है one by three pi R square three capital H plus four R हो जाता है। अब कैपिटल एच क्या होता है आपका, यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो, ऊंचाई हो जाती है, जो कि बेलन की ऊंचाई हो जाएगी, एच हो जाएगी, और आर आपका क्या हो जाएगा, त्रिज्या हो जाएगा अर्धगोले का। तो यहाँ से आप लोगों को भी यहाँ पर भी दो फार्मूले मिल जाते हैं। तो अगर दो दो फिगर आपको दिए हुए हों तो भी आपका फार्मूला यहाँ पे होता है, आप याद कर सकते हैं। याद करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि फार्मूले अगर याद नहीं होते हैं तो आपके क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं हो पाएंगे। फिर देखिए अगला पॉइंट आप देखिए यहाँ पे, यदि यहाँ पे आर, तो यदि आपका कैपिटल आर व स्मॉल are किसी गोले गोलाकार सतहों की क्रमशः बाह्य व आंतरिक त्रिज्याएं हैं तो गोलाकार छिलके का आयतन क्या होगा। तो गोलाकार छिलके का आयतन आपका क्या हो जाएगा, चार बट्टे तीन pi capital R cube minus small R cube. जैसा कि अभी मैंने आपको एक बताया था गोलीय कोश का फार्मूला, तो गोलीय कोश का ही फार्मूला ये एकदम से हो जाता है, क्योंकि गोला जो गोलीय कोश होता है उसमें भी दो त्रिज्याएँ होती हैं, एक बाहरी त्रिज्या होती है और एक आंतरिक त्रिज्या होती है, तो दो त्रिज्याएँ होती हैं, इसीलिए आपका क्या हो जाता है यहाँ पे गोलाकार छिलका का जो फार्मूला आयतन होगा, या फिर आप कह सकते हैं गोलीय कोश का जो आयतन होगा वो क्या हो जाएगा, चार बट्टे तीन pi capital R cube minus small R cube. तो यहाँ पे ये भी आपका पॉइंट इंपॉर्टेंट था। देखिए अगली पॉइंट की ओर बढ़ते हैं कि यदि किसी गोले का आयतन संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, त्रिज्या तथा व्यास क्रमशः क्या दिया हो, V one S one R one तथा डी वन, एवं दूसरे गोले का क्रमशः V two S two R two और डी टू हो तो क्या होगा। देखिए दो गोले दिए हुए हैं, दोनों गोले का आयतन है we one और we to, फिर संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या है, एस वन और एस टू दिया है, त्रिज्याएं क्या है, आर वन व are to है तथा व्यास क्या है, डी वन और डी टू है। तो इनके बीच में क्या संबंध होगा, देखिए क्या संबंध होगा। पहला तो आपका ये हो जाता है V one upon V two is equal to हो जाता है R one upon R two का होल क्यूब इंटू में D one upon D two का होल क्यूब। अगर वहीं पे आपका दूसरा पॉइंट देखिए तो दूसरा अगर आपको यहाँ पे निकालना हो संबंध क्या हो जाएगा, S one upon S two is equal to R one upon R two का whole cube is equal to D one upon D two का होल क्यूब। तो ये दो जो है कंडीशंस बन जाते हैं अगर कोई दो, दो, दो गोले दिए हुए हों और उनकी जो है त्रिज्याएँ आयतन, वक्रपृष्ठ और व्यास सारी चीज़ें दी गई हों, तो यहाँ पे आपके दो पॉइंट बन जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ रहा होगा। देखिए अगला जो पॉइंट है आपका, किसी गोले का पृष्ठ यस हो, गोले का आयतन हमें ज्ञात करना है। अगर गोले का पृष्ठ दिया हो यस और गोले का आयतन हमें ज्ञात करना है तो हम डायरेक्ट पृष्ठ से ही आयतन ज्ञात कर सकते हैं। इसके लिए फार्मूला क्या होता है, V is equal to S upon six into में under root S upon pi. तो ये आपका होता है, अगर डायरेक्ट आपका जो है पृष्ठ दिया हो गोले का और आयतन ज्ञात करना हो तो उसके लिए आपका ये फार्मूला डायरेक्ट लग सकता है। तो उम्मीद करते हैं आज की ये वीडियो आपको बहुत ही मज़ेदार लगी होगी और जितने भी क्वेश्चंस के जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूले आपको बताए गए ये भी आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए जल्दी से हम एक क्वेश्चन भी देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे। देखिए, एक ठोस गोला गोले को पिघला करके दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का तार खींचा गया। गोले की त्रिज्या नौ सेंटीमीटर, तार की लंबाई क्या होगी? देखिए, हमें यहाँ पे क्या बताया गया है कि जो गोला है, ठोस गोला को पिघलाया गया है और पिघला करके जो है दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक तार बनाया गया है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले गोले का आयतन निकालते हैं और तार का आयतन निकालते हैं, क्योंकि जितना जितने जितने आयतन का गोला था उतने ही आयतन का हमारा क्या बनेगा, तार भी बनेगा। जैसे अगर हम पाँच किलोग्राम गोले को पिघला रहे हैं तो हमारा जो है सॉरी पाँच किलोग्राम नहीं, जैसे हम अगर, हाँ समझ लीजिए, यही समझ लीजिए आप कि अगर हम पाँच किलोग्राम जो है गोले को पिघला रहे हैं तो हमारा जो यहाँ पे बनेगा, तार बनेगा, उसकी भी वजन हमारी क्या रहेगी, पाँच ही किलो रहेगा, क्योंकि हम जितना पिघला रहे हैं भले ही उसका आकृति चेंज हो रहा है लेकिन उसका आयतन, उसका भार जो है हमारा चेंज नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ आपको समझना है। तो यहाँ से आपकी गोले की त्रिज्या दी गई है, तार की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। जैसा कि अभी मैंने आपको फार्मूला भी बताया था, अगर आप फार्मूला पर रखना चाहें तो डायरेक्ट रख सकते हैं या फिर आप यहाँ पे देखिए हल दिया गया है। तार का आयतन क्या हो जाएगा आपका, पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा, और गोले का आयतन आपका क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। अब यहाँ से देखिए पाई से आपका पाई कट जाएगा, ठीक है, और जो आपका आर दिया गया है वो तार की त्रिज्या आपको अलग दी गई है और गोले की त्रिज्या अलग दी गई है। तो तार के लिए यहाँ पे तार की त्रिज्या रखेंगे और गोले के लिए आपका गोले की त्रिज्या रखेंगे। अब तार की त्रिज्या दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तो यहाँ पे आर की यहाँ पे क्या दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा इंटू एच हो जाएगा, और जो आपका यहाँ पे पाई कट ही चुका है चार बटे तीन ऐसे रह जाएगा, और जो यहाँ पे आर है आपका इसके लिए क्या हो जाएगा यहाँ पे नौ का, मतलब नौ का क्यूब हो जाएगा। तो चलिए सारी वैल्यू जब हम रखते हैं यहाँ पे तो आपको क्या प्राप्त होता है, तो जब सारी वैल्यू हम रख देंगे तो दशमलव पाँच का स्क्वायर इंटू एच हो जाएगा चार बटे तीन, और जो नौ का क्यूब हो जाएगा तो नौ का क्यूब को हम क्या लिख सकते हैं, नौ गुणे नौ गुणे नौ। तो एच बराबर आपका क्या हो जाएगा, टोटल तो बनेगा नौ गुणे नौ गुणे नौ इंटू में चार और इंटू में वन हम कर देते हैं अपने मन से सरल बनाने के लिए, फिर हो जाएगा यहाँ पे आपका थ्री इंटू में इतना। तो अब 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 आप जब आप इसे सॉल्व करेंगे, जब भी आप इसे पूरा पूरा सॉल्व करेंगे तो आपका जो वैल्यू आएगा, हाइट आएगा, वो क्या आ जाएगा seven seventy seven point seven six metre. तो आपकी जो हाइट आ जाएगी, लंबाई आ जाएगी तार की, वो क्या आ जाएगी seventy seven point seven six metre. तो यही आपका हो जाएगा एकदम से राइट आंसर, और उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा। तो ऐसे तमाम सारे क्वेश्चंस जो है आपको ऐसे अगले वीडियो में दिए जाएंगे, तो आप लोग वीडियो को रेगुलर देखते रहिए। और अगर आपको वीडियो सच में अच्छी लगी हो, कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले आपको समझ में आए हुए हो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के पास में शेयर भी कर दीजिए, जिससे आपके सभी दोस्त सभी मित्र वीडियो को देख सकें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में।